तो महिला समूह के लिए अच्छी खबर निकलकर सामने आ रही है कि महिला समूह को ऋण में स्टाम्प शुल्क जो होगा वह माफ़ करने जा रही है सरकार। तो काफ़ी अच्छी खबर है महिला समूह के लिए, आजीविका से जुड़ी महिलाओं के लिए, और जो यह शुल्क है वह सरकार यहाँ पर माफ़ करने जा रही है। बिना गारंटी के दिलवाया जाता था बैंकों से ऋण, तो ऐसे में जो शुल्क था वह सरकार यहाँ पर माफ़ करने जा रही है। ग्रामीण क्षेत्रों में महिला सशक्तिकरण का मजबूत आधार बने, इसके लिए स्वयं सहायता समूह की दीदियों को बैंक से ऋण मुहैया कराया जाता था, लेकिन उसमें स्टाम्प शुल्क जो है वह समाप्त करने जा रही है सरकार। उत्तर प्रदेश राज्य में ग्रामीण क्षेत्रों में जो महिलाएं काम कर रही हैं, जो बेहद अच्छे तरीके से प्रस्ताव तैयार कर रही हैं, लेकिन अब वह जो स्टाम्प जो पेपर था उस पर यहाँ पर जो मोहर है वह सरकार की अब लगने जा रही है। इस प्रकार प्रस्ताव पर सरकार की सहमति बनने पर समूह की दीदियों को स्वरोजगार के लिए बैंकों से ऋण लेने की प्रक्रिया आसान हो जाएगी। इस प्रकार से अब आजीविका जो मिशन ने चालू वित्तीय वर्ष में डेढ़ लाख जो समूह को करीब 1900 करोड़ रुपए बैंक से ऋण दिलाने का लक्ष्य भी रखा है। तो काफ़ी अच्छी खबर निकल कर आ रही है सरकार की तरफ से। यह घोषणा पत्र देख सकते हैं। विभागीय सूत्रों के मुताबिक माने तो यह प्रस्ताव बहुत जल्द ग्रामीण विकास विभाग ने के अपर सचिव मनोज कुमार सिंह को भेजा जाएगा। अपर सचिव की सहमति बनने पर यह प्रस्ताव प्रदेश सरकार को भेजा जाएगा। स्टाम्प पेपर जो स्टाम्प शुल्क में छूट मिलने से समूह को ये लाभ होंगे। कौन से लाभ होंगे आइए जानते हैं। तो बात करते हैं स्टाम्प शुल्क जो होगा माफ़ करने से सीधे सीधे तौर पर जो बिना गारंटी के जो जो ऋण था बैंक जो दिया जाता था बैंक से, तो आजीविका मिशन द्वारा जो स्वरोजगार शुरू करने के लिए बैंकों से से न्यूनतम एक लाख रुपए तक का ऋण रूप में यहाँ पर ऋण के रूप में दिलाया जाता था। यह कर्ज बिना किसी गारंटी के महिला को दिलाने की व्यवस्था की जाती है या बिना गारंटीटर के यहाँ पर ऋण मुहैया कराया जाता है। योजना का मुख्य उद्देश्य ग्रामीण महिलाओं को जो सुखदार होंगे जो होंगे सूदखोरों जैसे चुंगल से बाहर निकालना, जो जो लालच में आकर लोगों को यहाँ पर अपने गिरोह में फंसा लेते हैं, ऐसों से मुक्त कराना यहाँ पर सरकार का मुख्य उद्देश्य बन जाता है, जिसमें महिलाओं को बैंकों से जो ऋण है वह देने पर देने में सौ रुपये से लेकर पाँच सौ रुपये तक के स्टाम्प पेपर लेते हैं, जहां पर स्टाम्प पेपर खरीदने पर वेंडर कमीशन यहां पर भी लेते हैं, यानी कि अलग से कमीशन भी यहां पर लिया जाता है। स्टाम्प वेंडर के पास नहीं जाना पड़ेगा। नंबर एक। नंबर दो पर होगा स्टाम्प शुल्क के साथ ही उनका आने वाला आने जाने का खर्च भी बचेगा। सभी बैंकों में स्टाम्प जो होंगे को लेकर एक रूपता नहीं होने होने से अनुचित और अप्राय जो स्टैंड स्टेपिंग के कारण बैंकों से आवेदन अस्वीकार होने की आशंका में वे पूरी तरह से खत्म हो जाएगी। तो बीते वर्ष 2020 और 2021 में भारत में सैंतालीस दशमलव साठ लाख महिलाओं को बैंक से ऋण मिला है, जिससे उत्तर प्रदेश में जो है अलग-अलग राज्यों में इसमें, उत्तर प्रदेश के राज्यों में इसमें महिलाओं को समूह से जुड़कर आज यहाँ पर स्टाम्प शुल्क में छूट मिलने से समूह की महिलाओं को लाभ सीधे-सीधे मिलने जा रहा है। तो स्टाम्प पेपर खरीद खरीदने से उनकी जो जो पैसा था वह खर्च हो रहा था, लेकिन अब सरकार ने इसे पूरी तरह से समाप्त करने का एक महत्वपूर्ण यहाँ पर प्रयास कहा जा सकता है। तो अपर सचिव जो होंगे मनोज कुमार सिंह, इसको यहाँ पर जल्द ही खत्म करने का यहाँ पर प्रस्ताव जारी कर सकते हैं। तो अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार जुड़े तो हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बगल में दिए गए बेल आइकन को ज़रूर ही प्रेस कर लें, क्योंकि इसी तरह की इंटरेस्टिंग और हेल्पफुल वीडियो लगातार आपके समक्ष में लाता रहता हूँ। तो मिलते हैं इसी तरह की नई टॉपिक और नई वीडियोस के साथ, तब तक मुझे दीजिए इजाज़त। Thank you, bye bye, take care.